इस बार तो जंगल में गजब की ठंडी पड़ चुकी थी। सब पक्षी आराम से अपने बंद घरों में बैठे हुए थे और किसी भी पक्षी का काम पर जाने का मन ही नहीं होता था।
वैसे मानना पड़ेगा कि इस बार तो जंगल में गजब की ठंडी पड़ गई है।
हम्म ठंड तो बहुत है, पर ये गर्मा गर्म चाय पीकर तो मीनू चिड़िया मुझे बहुत सुकून मिल रहा है।
वहीं कालू कौवा भी चाय पीने की तलब में था और वे रानी कौवी से यूँ कहता है।
देखो मेरी प्यारी नटखट पत्नी, बाहर कितनी ठंड हो रही है। जरा अपने प्यारे पंखों से गर्मा गर्म चाय तो बनाकर पिला दो। तुम्हें तो पता है ना, ठंडी के मौसम में मुझे चाय पीना कितना पसंद है।
ये बात सुनकर रानी कौवी थोड़ा गुस्सा होती है और कहती है,
हाँ हाँ बना कर लाती हूँ अभी आपके लिए चाय।
थोड़ी देर में रानी कौवी कालू कौवे को गर्मा गर्म चाय लाकर देती है।
ये ले भाई, बना दी मैंने आपके लिए गर्मा गर्म चाय। अब मैं जा रही हूँ अपनी दोस्त के घर पर, थोड़ी देर में आ जाऊँगी वापस। अच्छा ठीक है, जाओ जाओ, पर हाँ शाम से पहले वापस आ जाना घर पर, क्योंकि शाम में और भी ज़्यादा ठंड बढ़ जाती है।
फिर यूँ रानी कौवी अपनी दोस्त के घर पर चली जाती है।
क्या बात है मेरी दोस्त, तुम्हारे चेहरे पर बारह क्यों बजे हुए हैं? इस ठंड के मौसम में तो मेरा जी करता है कि बस मैं अपने गर्म घोंसले में आराम से सोती ही रहूँ। पर मेरे कालू जी हैं कि मुझे सोने ही नहीं देते। जब मैं सोने के लिए जाती हूँ तो कालू जी मुझसे कोई नए भोजन की फरमाइश ही कर देते हैं। बहुत ज़्यादा परेशान आकर रह गई हूँ मैं तो कामों से। काम है कि खत्म ही नहीं होते। मेरी दोस्त, तुम परेशान क्यों होती हो? मेरे पास तुम्हारी इस समस्या का एक बहुत बढ़िया उपाय है। अब देखना, तुम्हारी सारी समस्याएँ दूर हो जाएँगी। मुझे भी ये घर के काम करना बिल्कुल पसंद नहीं, इसीलिए पता है मैं अपने पति से बीमारी का बहाना बनाकर अपने घर में बस सोती ही रहती हूँ और बेचारे मेरे पति घर का सारा काम आराम से कर लेते हैं। मैं तो कहती हूँ मेरी दोस्त, तुम भी ऐसा ही करो, अपने घोंसले में गर्म घास रखकर आराम से सोती रहो सारा दिन। जब भोजन नहीं बना होगा ना घर में तो तुम्हारा पति खुद ही बना लेगा भोजन और तुम्हें कोई काम नहीं करना पड़ेगा। अरे वाह, ये तो बहुत बढ़िया उपाय है, अब तो मैं ऐसा ही करूँगी।
अपनी दोस्त की बात सुनकर रानी कौवी खुशी खुशी अपने घर चली जाती है। और जैसा उसकी दोस्त ने बताया था, बिल्कुल वैसे ही रानी कौवी अपने घोंसले में गर्म घास रखकर आराम से सो जाती है।
रानी, ये क्या तुम सो क्यों रही हो? चलो उठो उठो, मैं भोजन ले आया हूँ, जल्दी से बना दो इसे। मेरी तबीयत ठीक नहीं कालू जी, बहुत सर दर्द हो रहा है, मुझे अभी आराम करना है, आप खुद बना लें आज भोजन।
कालू कौवा बहुत अच्छा था, वे रानी कौवी की बात मान लेता है।
हाँ हाँ रानी, कोई बात नहीं, तुम आराम करो बस, मैं बना लूँगा भोजन और घर की भी सारी सफ़ाई मैं ही कर लूँगा।
कालू कौवा जल्दी से रसोई में आकर भोजन बनाता है और फिर घर की सारी सफ़ाई भी खुद ही करने लगता है। बस अगली सुबह भी रानी कौवी यही बहाना बनाकर अपने गर्म घोंसले में सो रही थी।
रानी, मैं तो पुरुष हूँ, अब क्या घर के सारे काम रोज़ाना मैं ही करूँगा? चलो उठो, आज घर के काम तुम करोगी। नहीं कालू जी, मुझसे कोई काम नहीं हो सकते, मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रही है और ऊपर से मेरी तबीयत भी ठीक नहीं।
रानी कौवी आलस में आराम से सो जाती है और आज के दिन भी कालू कौवा पूरे घर की साफ़ सफ़ाई करता है और भोजन भी कालू कौवा ही बनाता है। अब तो रोज़ाना ही रानी कौवी आराम से बस अपने घोंसले में सोती ही रहती और बेचारे कालू कौवे को सारा काम करना पड़ता था, जिस कारण वे कौवा तो अब बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था।
कालू कौवे, आजकल कहाँ गायब रहते हो तुम? हम पक्षियों से मिलने भी नहीं आते अब तुम। बस यार, मैं क्या बताऊँ तुम्हें कि मैं किस बड़ी मुश्किल में फंस गया हूँ। हाय रे, ऐसी कौन सी मुसीबत आ गई तुम पर? मुझे बताओ, क्या बता मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकूँ? मीनू चिड़िया मेरी पत्नी है ना रानी, उसने तो मेरा जीना दुश्वार कर दिया है। खुद तो पूरा दिन पड़ी सोती रहती है और घर के सारे काम मुझे करने पड़ते हैं। अब तुम ही बताओ, मैं घर के बाहर के काम करूँ या फिर घर के काम करूँ? मुझसे नहीं होता इतना कुछ। आज इतने दिन हो गए, मैं घर की सफ़ाई खुद करता हूँ और भोजन भी मुझे ही बनाना पड़ता है। रानी तो बस आराम से सोती ही रहती है। अच्छा तो ऐसी बात है कालू कौवे, इसका मतलब अब रानी कौवी आलसी हो गई है, पर मेरे पास एक उपाय है।
मीनू चिड़िया कालू कौवे को अपना उपाय बताती है। उपाय सुनकर कालू कौवा वहाँ से चला जाता है और वे भी मीनू चिड़िया के बताए हुए उपाय के अनुसार अपने घोंसले में गर्म घास रखकर आराम से सो जाता है। कुछ देर में जब रानी कौवी की आँख खुलती है तो वे तो समझ रही थी कि कालू कौवे ने भोजन बना दिया होगा, पर कालू कौवा तो आराम से सो रहा था।
अरे ये कालू जी को क्या हो गया? ये तो इतनी जल्दी सो गए, इन्होंने तो अभी तक भोजन भी नहीं बनाया। कालू जी उठ जाएँ, उठ जाएँ जल्दी से, आपने तो अभी तक भोजन भी नहीं बनाया। तंग मत करो मुझे, तंग मत करो रानी, मुझे बहुत ठंड लग रही है, अब मुझसे नहीं होते काम।
रानी कौवी का पेट अभी कुछ भरा हुआ था, इसीलिए वे आराम से सो जाती है। अगले दिन भी कालू कौवा अपने गर्म घोंसले में आराम से सो रहा था और बेचारी रानी कौवी को तो बहुत तेज भूख लग रही थी।
आखिर ये कालू जी को क्या हो गया? ये तो बिल्कुल मेरे जैसे बन गए, कोई काम के लिए उठते ही नहीं है। अब क्या करूँ मैं? मुझे तो बहुत भूख लग रही है, पर कुछ भी हो जाए मैं तो नहीं उठूँगी भोजन बनाने। भोजन तो कालू जी को बनाना ही पड़ेगा।
ऐसा सोचकर रानी कौवी दोबारा से सो जाती है। कालू कौवे ने तो रानी कौवी से नजर बचाकर मीनू चिड़िया का दिया हुआ भोजन खा लिया था, इसीलिए कालू कौवे का तो पेट भरा हुआ था। दो दिन ऐसे ही चलता है, घर काफी ज्यादा गंदा हो जाता है क्योंकि अब दोनों में से कोई भी घर के काम करने को तैयार नहीं था। और तो और बेचारी रानी कौवी का तो अब भूख से बुरा हाल था।
ये कालू जी तो नहीं उठेंगे, अगर मैंने अभी भोजन बनाकर नहीं खाया तो मैं मर जाऊंगी। भोजन तो मुझे बनाना ही पड़ेगा अब।
वे कौवी भूख के मारे फौरन रसोई में आती है और भोजन बनाने लग जाती है। जब तक भोजन बन रहा था, रानी कौवी इतने में घर की सारी सफाई भी करने लगती है। ये देखकर कालू कौवा भी उठ जाता है और बहुत ज़्यादा खुश होने लगता है।
देखा रानी, हमारा घर कितना साफ सुथरा हो गया, वरना कितना गंदा हो रहा था हमारा घर। अब तुम खुद देखो रानी, तुम कामकाज करके कितनी ज्यादा फुर्तीली लग रही हो, बिल्कुल भी सुस्ती नजर नहीं आ रही तुम्हें। अगर तुम इस ठंडी के मौसम में सोती ही रहोगी तो तुम आलसी बन जाओगी और आलसीपन से तो बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं। हाँ कालू जी, आप ठीक कह रहे हैं। बस अब मैं घर के सारे काम करूंगी और आइंदा कभी भी घर को इतना ज्यादा गंदा नहीं करूंगी। हम्म, ये हुई ना कोई बात।
फिर अब कालू कौवा और रानी कौवी मिलकर खुशी खुशी भोजन खाते हैं और अब सब कुछ ठीक हो जाता है। बाजू चील बहुत परेशान थी और काफ़ी ज़्यादा भूखी भी थी क्योंकि सब पक्षी अब बहुत ज़्यादा होशियार हो गए थे। बाजू चील अब पक्षियों का शिकार नहीं कर पा रही थी।
क्या करूं, कितने दिनों से भूखी हूँ, परंतु कोई भी पक्षी हाथ नहीं लगा। अगर इसी तरह चलता रहा तो भूख के कारण मैं तो मर जाऊंगी।
तभी बाजू चील को सामने सेब का पेड़ दिखता है।
चलो भाई, अभी ये सेब खाकर ही अपना पेट भर लेती हूँ।
फिर बाजू चील सेब के पेड़ के पास जाती है। जैसे ही बाजू चील सेब खाने के लिए उस पेड़ की टहनी पर बैठती है तो अचानक वे टहनी टूट जाती है और बाजू चील भी नीचे गिर जाती है।
उई माँ, मर गई। अब क्या करूँ, अब तो ये सेब भी मेरे नसीब में नहीं है। मेरे बैठते ही ये टहनी ही टूट गई।
बस इसी बात से बाजू चील के शैतानी दिमाग में एक उपाय आता है।
अरे वाह, ये तो बहुत ही अच्छा उपाय है। अच्छा हुआ कि ये टहनी टूट गई और मुझे इतना अच्छा उपाय मिल गया।
थोड़ी देर के बाद बाजू चील जमीन में एक बड़ा सा खड्डा खोद लेती है और ऊपर से कुछ झाड़ियाँ बिछा देती है और झाड़ियों के ऊपर बाजू चील कुछ भोजन रख देती है।
बस अब मैं ज़मीन के अंदर छुप जाती हूँ और कोई भी पक्षी भोजन की लालच में यहाँ आएगा तो वे नीचे गिर जाएगा और मैं उसका शिकार कर लूँगी।
बस फिर क्या था, बाजू चील नीचे ज़मीन में आकर छुप जाती है। बाहर से देखने में बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा था कि बाजू चील ने पक्षियों के लिए जाल बिछाया हुआ है। बस तभी वहाँ से कबूतर भी गुजर रहा था।
अरे रे, ये गर्मी तो मार डालेगी मुझे। अब अकेला कमज़ोर पक्षी इस गर्मी में भोजन कैसे ढूंढूं? थक गया मैं तो, परंतु जरा सा भी भोजन नहीं मिला।
तभी कबूतर को सामने ज़मीन पर रखा हुआ भोजन दिखता है।
अरे वाह, इतना सारा भोजन, परंतु आखिर ये किस पक्षी का भोजन है? कौन भूल गया यहाँ पर? क्या पता कोई रहमदिल पक्षी ने भोजन रख दिया हो यहाँ पर, ताकि किसी जरूरतमंद पक्षी को ये भोजन मिल जाए। और मुझसे ज़्यादा जरूरतमंद पक्षी तो अभी और कोई है ही नहीं। चलो भाई, अब जल्दी से ये भोजन ले जाता हूँ और घर में जाकर सुकून से आराम करता हूँ।
कबूतर की मौत बहुत करीब थी। वे भोजन की लालच में भोजन के करीब जाता है और बस उस खड्डे में गिर जाता है।
अरे बचाओ मुझे। वाह भाई, पहला शिकार हाथ लग गया और वो भी कबूतर। अब तो इसे मज़े ले लेकर खाऊँगी।
बाजू चील जरा सा भी नहीं रुकती और उसी समय कबूतर को मारकर खा जाती है। वहीं दूसरी तरफ़ नन्हा कबूतर अपने बाबा को ढूंढ रहा था और काफ़ी ज़्यादा परेशान था।
मीनू आंटी, क्या आपने मेरे बाबा को देखा है? हाँ नन्हे कबूतर, मैंने सुबह कबूतर को भोजन ढूंढते हुए देखा था, परंतु अब तो शाम हो गई। क्या कबूतर अभी तक घर नहीं आया? हाँ मीनू आंटी, बाबा तो अभी तक घर नहीं आए, ना जाने कहाँ चले गए वो। तुम चिंता न करो नन्हे कबूतर, मैं जाकर कबूतर को अभी ढूंढती हूँ।
मीनू चिड़िया काफ़ी देर तक पूरे जंगल में कबूतर को ढूंढती है, परंतु कबूतर तो कहीं नहीं मिलता। वहीं दूसरी तरफ़ अब उस भोजन पर नन्हे तोते की नज़र पड़ जाती है और अब वो भी लालच में आ जाता है।
अरे वाह, इतना सारा भोजन बाबा को दिखाऊँगा, बाबा तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाएँगे। चलो जल्दी से इसे ले जाता हूँ, वरना कोई दूसरा पक्षी आकर ले जाएगा।
बस फिर वे नन्हा तोता भी भोजन की लालच में करीब जाता है और वे भी उस खड्डे में गिर जाता है।
अरे वाह, एक और नन्हा पक्षी, मेरे तो मज़े ही आ गए। वाह बाजू चील, क्या उपाय निकाला है तूने? मेरा पेट तो भरा हुआ है, बेचारा मेरा बेटा घोंसले में भूखा होगा। चलो इस नन्हे पक्षी को ले जाकर मैं अपने बच्चे को दियाती हूँ।
बाजू चील रोज़ाना अब पक्षियों का मांस खाती थी और वे अपने बेटे के लिए भी ताज़ा भोजन लेकर आती थी।
वाह मम्मा, अब तो हमारे रोज ही मज़े हो रहे हैं। हम रोज़ाना पक्षियों का मांस खाते हैं, बस जैसा हम चाहते हैं वैसा होता रहे और इसी तरह पक्षियों का मांस हमें मिलता रहे। हाँ हाँ मेरे बेटे, ऐसा ही होगा, तुम बिल्कुल चिंता मत करो। मम्मा, मुझे वे राजू कौवा बहुत बुरा लगता है। अगर वे आपके जाल में कभी फंस जाए तो उसका मांस आप मुझे लाकर देना, मैं खूब मज़े ले लेकर खाऊँगा। ठीक है बेटा, अब मैं चलती हूँ।
अब तो जंगल में काफ़ी सारे पक्षी गायब हो गए थे, जिस कारण जंगल के पक्षी तो बहुत ज़्यादा परेशान थे।
मुझे तो समझ में नहीं आ रहा, ना तो हमारे जंगल में चीलों का खतरा है और ना ही किसी जंगली जानवरों का। तो फिर हमारे जंगल के इतने सारे पक्षी न जाने कहाँ गायब हो गए। हाँ मीनू चिड़िया, बुलबुल का बच्चा, तोते का बच्चा, कबूतर और नन्ना कबूतर और बाकी बहुत से पक्षी गायब हो चुके हैं। आखिर ये सब कुछ कौन कर रहा है?
हम क्या कर सकते हैं, परंतु देखना ये सच भी सबके सामने एक ना एक दिन आ ही जाएगा और मुझे पता चल जाएगा कि आखिर मेरा बेटा कहाँ चला गया।
अगले दिन मीनू चिड़िया भोजन लेकर कोमल चिड़िया की तरफ़ जा रही थी।
मीनू आंटी, आप कहाँ जा रही हो? मैं तो कोमल चिड़िया को भोजन देने जा रही हूँ। क्यों, क्या हुआ? मीनू आंटी मीनू आंटी, मेरा जंगल की सैर करने का बहुत मन हो रहा है, परंतु बाबा ने मुझे मना किया है कि अकेले में कहीं पर भी नहीं जाऊं। क्या आप मुझे अपने साथ ले जाएंगी? हाँ हाँ राजू कौवे, जरूर, तुम मेरे साथ चलो।
फिर राजू कौवा मीनू चिड़िया के साथ चला जाता है। वापसी पर मीनू चिड़िया और राजू कौवे को वो ही बाजू चील का रखा हुआ भोजन दिखता है।
अरे अरे, वो इतना सारा भोजन, चलो ना मीनू आंटी, हमें सारा भोजन ले लेते हैं। नहीं राजू कौवे, वो इतना सारा भोजन है, जरूर कोई ना कोई पक्षी रख कर गया होगा, मैं उसे नहीं उठा सकती। मीनू आंटी, आप उठाओ या ना उठाओ, मैं तो जरूर उठाऊंगा वे भोजन।
बस राजू कौवा भी लालच में भोजन के करीब जाता है और वे भी उसी खड्डे में गिर जाता है।
हाय रे, ये क्या हो गया? राजू कौवा तो जमीन के अंदर चला गया, न जाने ये इतना बड़ा खड्डा कहाँ से आ गया यहाँ पर।
तभी बाजू चील राजू कौवे को खड्डे से निकालकर अपने बेटे के पास ले जाती है।
अच्छा, तो ये बाजू चील ने जाल बिछाया हुआ है ताकि वे सब पक्षियों का शिकार कर सके। बाप रे, ये तो राजू कौवे को अपने साथ ले गई। मुझे तो फौरन सब पक्षियों को ये बात बतानी होगी।
मीनू चिड़िया फौरन से पक्षियों को जमा करती है और सारी बात पक्षियों को बताती है।
हाय रे मेरा राजू कौवा, बाजू चील, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं।
अब पता चला कि ये सारे पक्षी गायब नहीं बल्कि बाजू चील का शिकार बन रहे थे।
बस पक्षियों, अब हम और पक्षियों को नहीं खो सकते। अब मैंने सोच लिया है कि हम बाजू चील को उसे उसके तरीके से ही सबक सिखाएंगे।
अब तुम्हारा अंजाम बहुत करीब है बाजू चील, अब तुम हमसे नहीं बच पाओगी।
बस फिर सारे पक्षी मिलकर ज़मीन में बाजू चील की तरह खड्डा खोदते हैं और वैसे ही झाड़ियों को बिछा देते हैं और झाड़ियों के पास लाकर वे एक मरे हुए पक्षी को लाकर रख देते हैं।
अब बाजू चील अपने ही बनाए हुए जाल में फंस जाएगी और अपने अंजाम को पहुंच जाएगी।
चलो चलो मीनू चिड़िया, हम जाकर छुप जाते हैं, बाजू चील बस आती ही होगी।
काफी देर गुजर जाती है, परंतु बाजू चील तो अभी तक नहीं आई थी। फिर अचानक से बाजू चील अपने बेटे के पास से वापस आ रही थी तो इसकी नज़र मरे हुए पक्षी पर पड़ती है।
अरे वाह, मरा हुआ लगता है ये पक्षी, गर्मी के कारण मर गया होगा। चलो एक और भोजन मिल गया मुझे।
बाजू चील जैसे ही उस मरे हुए पक्षी के पास जाती है तो वे उस बड़े से खड्डे के अंदर गिर जाती है। वे खड्डा तो काफ़ी ज़्यादा गहरा था, जिस कारण बाजू चील अब उस खड्डे से बाहर नहीं निकल पा रही थी। फिर सारे पक्षी भी फ़ौरन से वहाँ पर आ जाते हैं।
बाजू चील, आखिर तुम फंसी गई हमारे जाल में। इसी तरह हम पक्षियों को पकड़ रही थी ना तुम, आज हमने भी तुम्हें इसी तरह पकड़ लिया। वैसे बाजू चील, तुम्हारा उपाय तो बहुत बढ़िया था, आज तुम अपने ही उपाय के कारण खुद पकड़ी गई। मुझे बाहर निकालो, वरना मैं किसी पक्षी को नहीं छोड़ूँगी। मुझे बाहर निकालो। दुष्ट चील, अब तुम्हारी मौत आ गई है। तुमने हमारे साथ बहुत बुरा किया है, अब हम पक्षी भी तुम्हें माफ नहीं करेंगे।
फिर तोता पेट्रोल लेकर आता है और वे पेट्रोल उस खड्डे में डालने लगता है। अब सारे पक्षी मिलकर उस खड्डे में आग लगा देते हैं और बाजू चील उसी आग में जलकर मरने लगती है। इस तरह बाजू चील अपने अंजाम को पहुंच जाती है और अब पक्षी दोबारा से सुकून का सांस लेते हैं।